विज्वल्स जो है वो सेकंड सेमी फाइनल जो मुसूद बदर्वा और जैफरान पुछाल का है 126 सिकोरे बदर्वा का पांच विक्टूं के नुकसान पर अभी तीन अवर जो है वो बाकी है अच्छी शाट इस गयन को निकाल दिया वहाँ पर कवर की जाने वहाँ पर फिल्टर मोजूद है अच्छी फिल्टिंग वहाँ पर तब तक कासानी से बेट्समेन ने जो है वो दो रन पोरे कर ले 128 पे 5 खिलाडी आउट है बसूत बदर्वा के और ये सेकंड सेमी फाइनल हो जो है वो उनका फाइनल में मुकाबला हुआ था इस गयन का इस बार अच्छी शाट और ये चार रन थोड़ी सी उपर गयन फेंकी थी कदमों का हलके से इस्तमाल किया और इसको गयन को जो है वो बल्ले के बीचू-बीच लेते हुए कवर में जो है वो खेल दिया क्यूंकि कि यह Death Hour से यहाँ पर invitation की जुरुरत नहीं है क्यूंकि बहल ठोड़ी सी पुरानी हो चुकी है और जो बहल पुरानी बात है कि वो स्विंग नहीं होती है और यह जो मेच है वो यहां पर जो है वो मेट पर खेला जा रहा है डैंपने से विकट में जितनी जैसे मैं लगातार बोल रहा हूं कि जितना आप तेज गेंद करेंगे उतने आपको जो है वो रन पढ़ेंगे 132 सिकोर है बदर्वा का ये शाड गया आगे चलकर इसको जिए वो पुल करना चाहते थे लेकिन काफी आगे निकल रहे थे अंपार से शाड वाइड बाल की जो है वो डिमांड कर रहे थे बैट्समेन लेकिन क्युंकि काफी आगे निकलकर जो है वो क्रीज से आये थे और अच्छी गेन के ती लेकिन थोड़ा सा ओर पीछ इसको किया और बैट्समें जो है वो पॉजिशन में थे और सीधे इसको खेलकर जो है चार रन हसलिकिए जित्हें दर पांच मी गेन दो चो के इस वर में पड़ चुके हैं उनको आखरी डेथ ओवर से अच्छी गेंटी देखिए और ये वहां पर अच्छी कोशिश की थी वहां पर केज लेने की दोरान जो है वह आसानी के साथ पूरे कि ये बड़े अच्छी कोशिश थी वहां पर फिल्डर की काफी मेंगा ओवर साबित होता हुआ यहां पर जितिंदर का ये आकरी जो है वो डेथ ओवर से जितना आगे बदरवा का स्कोर जितना जादा जाएगा उतने प्रेशर में जो है वो जैफरान पुछाल रहीगी मुसूद एक प्रफेशनल टीम है इनके पास अच्छे बालर है पेस वालर में और जो स्पिन करते हैं और दीमी गेंद करते हैं वो भी बालर इनके पास मौझूद है देखेए इसको बाड़ी में डाली थी और और अच्छा सा जो है वो यहां पर केज पक्ड़ा कीपर ने आप देख रहे थी पेले रीच में बाल पर दी जा यह में जारी है बदरवा जो है वो एक तरह से जो है वो सिकोर में नोंने कमबेक किया काफी चैलेंजिंग सिकोर होगा जैफरान पुछाल के लिए अच्छी गेंद विक्टू में ये गेंद थी गेंद ने थोड़ा सा उचाल लिया बैट्समेंड जो है वो चूग गए आप यहां पर मिडान लगाया गया है लांगान पर कोई फील्डर नहीं है शाट फाइन लग लगाए गई है डीप मिडविकेट है और साथ में जो है वो पॉइंट है डीप पॉइंट है बैकवर्ड पॉइंट है कावर में रमीज खड़े है अच्छी गेंद इसको कट कर दिया हण कावास पर फोल्द फिल्डर्स पर मौझूत एकार्डिंग टू फिल्ड जो है वो बालर जो है यहां पर बालिंग कर tą लिंग यह तब तक यहां पर काफी कम मार पड़ेंगी काफी रहन जो है भूत जा कब जाहिर सी बात है छे विक ते गिर चुकिंए है अभी दो आवर बाकी है इस इनिंग के 140 के करीब जो है वो सिकूर है आप देख रहे हैं पुछाल जो है वो काफी स्ट्रगल कर रही है बालिंग में अच्छी गेंड तीन गेंडू में एक रान निकला है अच्छा ओवर कर रहे हैं यहां पर यह सेकंड लाश्ट ओवर जो है अब देख रहे हैं यह मेर्य वह लाईवा हो रहा है जैन के स्पोर्ट से क्रिक सपोर्ट से हूं राव कुस कोशिश हैं कि अजकर डिजिटल जमाना है जो है वह लायू किए जा रहे यह गेंद फिर से अच्छी गेंद डीमी गेंद कर रहे हैं यहां पर मैंने जो पैसे पहले भी पता रहा हूं जितनी तेज बालर कोशिश करेगा बाल करने की उतनी रन पढ़ेंगे लाइन लो लैंड जो हो नपी तुली होनी चाहिए विक्टो में आप बाल कीजिए जिस तर एक रन मिला अच्छा ओर जो हो यहां पर कर रहे हैं ऩो दूर ने जो है आपी तक पांच गयंदों में निकले अभी देखना है कि इस गयंद पर क्या होता है अगर तो एक तो एक अच्छा ओआर साबित हो चेल के लिए शर्य दो रन जो है situation एकषी फील्डिंग लगाई कोई जो है वो गड़बड़ी है तो उसको कैप्टन से बात करनी चाहिए ये गैन इसको उठा दिया कवर के उपर से और ये चार रन हमने देखा कि जैसे ही यहां पर फिल्डर जो है वो उपर आये और बेट्समेन ने चांस लिया और चार रन हासिल किये 144 रन साथ विकड के नुक्सान पर आखली अवर आना जो है वो मेज का बाकी है इनिंग का आखरी ओवर होने जा रहा है 144 रन है बदर्वा का मुसूद बदर्वा का देखते हैं कितना रन बनाते हैं कितना टोटल मिलता है यहां पर 18 अवर का यह मेज है जो भी टोटल होगा एक चैलेंजिंग टोटल है जो पचाल है उनकी भी अच्छी बेटिंग लाइन अप है और इस कर को उठा दिया और यह गेंद बॉंडरी के बार 6 रन के लिए 150 रन इसी के साथ पूरे हैं यहां पर बदर्वा मुसूद बदर्वा के पूरे हो चुके आप देखे मिडल और लेक्स्टम पर यह गेंज जो है वह बालर ने की थी और बेट्समेन को जो है वो एक तरह से आर्म्स खोलने का जो है वो मोका दिया और यह और यह ड्राप केच केच ड्राप यहां पर आप देख लीजे कि यहां पर एक एज लगी थी आउटसाइड आप स्टम यह गेंज फेगी थी गेज शूट गए यह जो है वो एज थी एक हल्दी एज थी लेकिन कीपर काफी आगे खड़े थे आखरी ओवर हो रहा है इस इनिंग का डेट सो रान है बदरवा के अची गेंड आउटसाइड आप सिटम काफी फ्रेंडली माहोल में मैचेस होने चाहिए और जो सलैजिंग है यह बाकी चीजे नहीं होनी चाहिए थोड़ी सी नोग जोग जो है वो मैच को इंट्रेस्टिंग करने में जुरूरी होती है और यह अच्छी गेंड पहली गेंड जो है वो खराब कराई थी उसके बाद जो है वो बालर अब लाइन और लेंट पर जो है वो आ रहे हैं डेट सो रन आरेडी जो है वो यहां पर बदरवा के हैं एक सेफ स्कॉर माना जा सकता है लेकिन किरकट पे कुछ भी हो सकता है यहां पर एकसो एकुंजा रॉन जोह है वो यहां पर बदरवा ने बनाएं शायद आकरी गेंड बाकी हो की आप इस इनंकरी गेंड आ रही है अभी तक बदरवा म선uit ने जो है एकसो एकुंजा रॉनंढ जो है वो बनाए है हम में सोकते हैं चोगान ग्रोंड में अस्रारिया कप जो है उसका सेकंड सेवी फाइनल हो रहा है जो जैफरान पुछाल और मुसूद बदरवा के बीच हो रहा है और पहले इनिंग की जो है यह आखरी गेन है आप देखिए आए बालर यहां से गेन कर रहे हैं अच्छी गेन लेकिन इसको निकाल दिया फाइन लेकी जाने चार रन आखरी गेन पर चोका लगा यहां पर अच्छा खासा ओवर बदरवा के लिए यारा रन निकले उस आवर से और 155 रन बनाए यहां पर बदरवा ने 156 रन का टार्गेट दिया है उन्होंने पच्छाल क यह मेच जितने के लिए